हाई दोस्तों आप सबका स्वागत आप सबके अपने चैनल है अरहान इंटर्टेमिन मैं हूर राश्री शेक तो आज हम लोग बात करेंगे जी फाय पर आज ही रिलीस हुई ऐसी कुछ शॉट फिल्म के बारे में जो आपको देखना ज़रूर चाहिए क्यों कि परस्नेल यह शुरू करते हम सेकेंड इस शॉट फिल्म से इस शॉट फिल्म में हमें नजर आते है अकाज बैनाजी लक्ष कोचर और पारूल गुलाटी इस शॉट फिल्म की कहाने शूरू होती सुनिल से जिसकी शादी होती है ब्यूटी से अब मैं आपको बता है तो सुनिल के हैं पर जैसे कैसा लागा तो शॉट की फिल्म में चीज तरीके से एक्टर से परफॉमेंस कि और जिस तरह से डिरेक्टर मेंसेज देना चाहता है वह मेसेज मोस्ती जितने भी मैरेट कपल से उनके बीच में कभी नगभी वह चीज आती ज़रूर है और वह चीज आने के बाद उनक परफॉर्मेंस मुझे ठीक ठाक लगा पारूल गुलाटी हो या अभीशक मैनर जी हो या लक्षय कोच वरुसा परफॉर्मेंस जितना था उन्होंने बहुत ही शांदर किया अब बात करें दूसरी शॉर्ट फिल्म के जिसका ना हमें बूम बूम अब इस शॉर्ट फिल्म में जो मैं यहां पर बताऊंगा नि क्योंकि यहां पर यहां पर आपको रिवेल नहीं करूंगा आपको इतना किसे शॉर्ट फिल्म मुझे बहुत हसा और साथ सब्सक्राइब मेसेज भी मुझे मिला इस शॉर्ट फिल्म से उसके लावा परफॉमस की बात को तो इस तरीके से इस शॉर्ट फिल्म में काम किया बहुत ही बहुत भैतर लगा तो मुझे इस शॉर्ट फिल्म भी आपको बहुत पसंद आएगी हाँ लेकिन कुछ लोग जो अलग हटके सोच नहीं तो ऐसा कुछ भी उसको इस शॉट फिल्म में देखने को नहीं मिलेगा तो तीसरी हमारी जिसका रहा हमें Heartbeat अभी शौट फिल्म में हमें नजर आते है राजीव खंडेलवाल और अनुप्रिया गोईका इस शौट फिल्म की ओरल लेंध निस मिलेट की कहानी की बात को तो यहां पर हमें दो कपल नजर आते है अनुप्रिया गोईका और राजीव खंडवाल दोनों क कि बहुत अच्छा लगा मुझे इस तरह की डिसीज़न्स लेने पड़ते जो कि हमारी बैटर में पर नहीं लें जो कि इस शॉट फिल्म में बहुत ही अच्छी तरह से बता और मैं आप से इतना ही कौँगा कि मुझे वन अप दी बैस शॉट फिल्म में इस एक लिगी जो इस तरह से लोग इसको देखते कि इस तरह से जच करते बैसिकली यह इस शॉट फिल्म में बदा जो कि पर्सनली मुझे बहुत अच्छा रहा का इसकी जो राइटिंग थी अच्छा फिल्म के बहुत ही बहुत ही क्रिस्प और भॽोटी बहुत ही भैतरी राइटिंग के सौहस वही इतकी और पफॉमेंस की बात को तो मुझे सभी एक्टर्स का परफॉमेंस लागा उस से भी जादा जो इसका मैसे बहुत हिट किया। यह उन शॉट फिल्म में से है जो काफी audience को देखनी चाहिए अब हम बात करेंगे आखरी शॉट फिल्म जिसकर आमें Half Full इस शॉट फिल्म में हमने जा आते है नशुदिन शाह और विकरांद मासे दो great actor, दो अलग-अलग generation के जब एक साथ एक शॉट फिल्म में आते तो देफिनेटली वो शॉट फिल्म कुछ वर्थ वाच होगी देखने लाएग तो हाँ भाई आप लोग बहुत ही मज़ा आएगी देखने लेकिन इस शॉट फिल्म की जिस तरह से एंडिंग होती है पहुत सारे हमाई जो इंडियन वीवर से उनको समझ में नहीं आएगी क्योंकि यह कहानी है अभै खन्ना और अभै खन्ना की अगर आप लोग नाम से नहीं समझ पाया तो आइधिंग आप लोग उससे जादा इस शॉट फिल्म में कितना जाद लोग काम करेंगे बारा मिनिट की शॉट फिल्म में आपको नजर आते हैं दोनों ने अपने हिस्ते काम बहुत अच्छा गया और डिरेक्टर ने जो बताना चाहरा मैं तो समझ कि अगर आप लोग महीं संगे तो कोई बात नहीं तो बस य इस वीडियो में समझाना परता है कि बताना क्या चाहरे और उन्हीं मिन्तों में उनको हर एक एक अक्टर को अपनी लैंस देने परते हैं हर एक सीन पिछिराइज करना परता है और जो बालूल वाले धाए घंटे में बताते हैं वह शॉट फिल्म वाले उनको आदे गंटे म में बतानी कोशिश करते हैं तो जो अपने आप में बहुत ही बड़ी बाते हैं और मैं हैट्स आफ करता हूं उन शॉट फिल्म बनाने वालों लोगों को जो इस तरीके की शॉट फिल्म बनाते जहां पर आपको बाराम मिनिट में सब्सक्राइज देखने को मिलता है तो बस झाल